गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज की रिवीजन क्लास में हम एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे जिससे हर साल बोर्ड में क्वेश्चंस आते हैं। और वो टॉपिक है properties of hydrides P block में हमारे पास चार ग्रुप हैं group 15, group 16, 17 and 18। 18 group की तो कोई केमिकल रिएक्टिविटी है नहीं इसलिए उसको हम एक्सक्लूड कर देते हैं। हम ग्रुप 15, 16 और 17 के हाइड्राइड्स की बात करेंगे। मींस जब इन ग्रुप के मेंबर्स हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करते हैं तो हाइड्राइड बनाते हैं और उन हाइड्राइड की क्या प्रॉपर्टीज़ आती हैं। प्रॉपर्टीज़ मींस उनका एसिडिक नेचर या बेसिक नेचर ग्रुप में इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, melting point, boiling point, reducing nature, thermal stability, इन्हीं सारी प्रॉपर्टीज़ को हमें देखना है कि किस तरह से ग्रुप में अगर हम टॉप टू डाउन मूव करते हैं तो ये प्रॉपर्टीज़ किस तरह से और क्यों इंक्रीज या डिक्रीज करती हैं। राइट, कंसेप्ट को हमें समझना है और हर ग्रुप के हाइड्राइड्स का फॉर्मूला भी ध्यान रखना है। First of all we will see the formulas of group 15। Group 15 के मेंबर्स हैं नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ। फ्रेजेस की भी हमने बात करी थी कि आप फ्रेज के थ्रू सारे मेंबर्स लर्न कर सकते हैं। और इस ग्रुप के मेंबर्स की जो वैलेंसी की बात होती है वो वैलेंसी आती है थ्री। वैलेंसी हम कैसे निकालते हैं? एट माइनस वैलेंशियल इलेक्ट्रॉन। तो इस ग्रुप के मेंबर्स की वैलेंशियल में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं, वैलेंसी थ्री है। तो जो हाइड्राइड्स बन के आएँगे, अगर हम हाइड्राइड्स का जनरल फॉर्मूला लिखें तो इस ग्रुप के मेंबर्स के लिए अगर एम हो गया तो M H three type hydrides बन के आते हैं। ठीक है, तो सारे मेंबर्स के साथ हमने हाइड्राइड बना लिए N H three, P H three, N H three is ammonia, P H three is phosphine. फिर ए एस एच थ्री जो थोड़ा सा आपको अनकॉमन लगेगा, name is arsine, S B H three is stibine and B I H three is bismuthine. आपको नाम याद करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप बस फॉर्मूला याद रखिए कि ऊपर से नीचे एक ऑर्डर आपका सही आना चाहिए, ला, ला, लास्ट में बिस्मथ आना चाहिए और उससे पहले एंटीमनी, उल्टा ना कर दीजिएगा, ऑर्डर ध्यान रहे। अब जब हम प्रॉपर्टीज़ की बात करते हैं तो हम प्रॉपर्टीज़ थोड़ा सा समझ लेते हैं कि कौन-कौन सी हमारे पास प्रॉपर्टीज़ हैं। जैसे अगर हम प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो acidic nature, reducing nature, basic structure या basic nature, thermal stability, bond angle, इन सब की है। और मैंने थोड़ा सा यहाँ से समझाने के लिए लिख दिया है कि जब हम एसिडिक नेचर की बात करते हैं और रिड्यूसिंग नेचर की बात करते हैं तो आप तीनों ग्रुप में देखेंगे कि ये दोनों प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो इंक्रीज करती हुई जाती हैं।
ठीक है ना? क्यों? अभी हम आते हैं उस पर। फिर बेसिक नेचर, ऑब्वियस सी बात है कि अगर एसिडिक नेचर इंक्रीज कर रहा है तो बेसिक नेचर क्या होना चाहिए, डिक्रीज करना चाहिए। तो बेसिक नेचर, थर्मल स्टेबिलिटी और बॉन्ड एंगल, ये तीनों चीज़ें जो हैं वो ग्रुप में डिक्रीज करती हुई जाती हैं। तो अगर आप इतना सा भी ये समझ लेंगे, याद रखेंगे कि दो प्रॉपर्टीज़ हैं, एसिडिक नेचर और रिड्यूसिंग नेचर, ये दोनों बढ़ती हैं और बाकी की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो घटती हैं। इसी के साथ साथ जब हम, अ, बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं, मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं, तो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट भी यूजुअली ग्रुप में इंक्रीज करते हैं। लेकिन जो पहला मेंबर है वो थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसी शो करता है बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ठीक है, तो ये तो समरी हो गई कि डाउन द ग्रुप जाने पे ये प्रॉपर्टीज इंक्रीज कर रही हैं और ये प्रॉपर्टीज डिक्रीज कर रही हैं। अब हम इसको समझ भी लेते हैं थोड़ा सा कि अगर हम ग्रुप 15 में बात कर रहे हैं तो मेंबर्स हो गए ये सारे। हम पहली प्रॉपर्टी उठा लेते हैं। बेसिकली इस ग्रुप के मेंबर्स जो हैं उनका एसिडिक नेचर की हम बात नहीं करेंगे, वो ग्रुप 16 और 17 में करेंगे। हम यहाँ पे बेसिक नेचर की बात करेंगे कि अगर पूछा जाए ग्रुप में सबसे ज़्यादा बेसिक इन नेचर कौन होगा, या अरेंज करने को दे दिया जाए इंक्रीजिंग या decreasing order of basic character, तो बेसिक कैरेक्टर या बेस का नेचर क्या होता है कि कौन कितनी आसानी से लोन पेयर डोनेट कर सके, राइट। अब जो पहला मेंबर हाइड्राइड बना रहा है यानी कि एन एच थ्री या अमोनिया, तो उसमें नाइट्रोजन का साइज जो होता है वो छोटा होता है, और उस छोटे साइज की वजह से क्या होता है, जो हम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की बात करते हैं ऑफ द इलेक्ट्रॉन पेयर, वो एक स्मॉल रीजन के ऊपर कॉन्सेंट्रेटेड रहती है, जिसकी वजह से होता क्या है कि अमोनिया में नाइट्रोजन जो है हमारा वो बहुत अच्छा इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर बन जाता है। और अगेन जो जितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर को डोनेट कर सके, जो हमने लुईस बेस का कंसेप्ट पढ़ा था, अमोनिया को तो हम ऐसे भी बताते हैं, हम वैसे बेसिस कहते हैं कि कौन ओ एच माइनस या हाइड्रोक्सिल आयन डोनेट कर रहा है, जो आसानी से डोनेट कर दे वो बेसिक है, लेकिन अमोनिया में ओ एच तो प्रेजेंट ही नहीं, हाइड्रोक्सिल आयन तो है ही नहीं, तो हम यहाँ पे लुईस बेस के कंसेप्ट पे बताएंगे। और सारे मेंबर्स में जो नाइट्रोजन है वो ईजिली इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है, तो सबसे ज़्यादा बेसिक, मोस्ट बेसिक की अगर पूछा जाए इस ग्रुप में, ग्रुप 15 में कौन सा होगा, तो अमोनिया इज मोस्ट बेसिक, और ये बेसिक कैरेक्टर घटता चला जाएगा ग्रुप में। क्यों? क्योंकि जो सेंट्रल मेटल है या जो मेंबर है उसका साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ने से जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है उसका रीजन बढ़ता चला जा रहा है और आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट नहीं हो पाएगा। तो ग्रुप 15 में बेसिक कैरेक्टर क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। फिर सॉल्युबिलिटी की भी बात कर लें इस ग्रुप में, ग्रुप 15 में सॉल्युबिलिटी क्या होती है, हमें पता है अमोनिया हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है वाटर के साथ, तो अमोनिया जो है वो हाईली सॉल्युबल इन वाटर है और रीजन वही आ जाएगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग। बाकी सारे मेंबर्स जो होते हैं वो इनसॉल्युबल होते हैं। तो अगेन सॉल्युबिलिटी की बात हुई तो सॉल्युबिलिटी भी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। तो हम अगर इस ग्रुप में इधर से इधर जा रहे हैं तो क्या-क्या चीज़ें डिक्रीज होती हुई दिखी हमें, एक तो बेसिक कैरेक्टर डिक्रीज होता हुआ दिखा और हमें सॉल्युबिलिटी डिक्रीज होती हुई दिखी।
ये डाउन द ग्रुप ये दो प्रॉपर्टीज डिक्रीज कर रही हैं। थर्ड प्रॉपर्टी की बात करें तो है थर्मल स्टेबिलिटी, जो अभी हम बात कर चुके हैं कि थर्मल स्टेबिलिटी भी डिक्रीज करती हुई जाती है। Thermal stability also decreases in group 15। अब क्या रीजन, रीज़न है इसका थर्मल स्टेबिलिटी डिक्रीज करने का? थर्मल स्टेबिलिटी मतलब क्या? स्टेबिलिटी टुवर्ड्स हीट, ठीक है। जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं, जो सेंट्रल मेटल एटम है उसका साइज बढ़ता जा रहा है। साइज बढ़ने से क्या होगा? बॉन्ड लेंथ बढ़ती चली जाएगी, जो हमने लास्ट क्लास में बात करी थी, और जितनी ज़्यादा बॉन्ड लेंथ होती जाएगी उतना क्या होगा, आसानी से बॉन्ड हमारी टूट जाएगी। तो थर्मल स्टेबिलिटी भी डाउन द ग्रुप क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। अगेन अमोनिया सबसे ज़्यादा थर्मली स्टेबल है ग्रुप में, और थर्मली स्टेबल सबसे ज़्यादा क्यों है? क्योंकि तो वैसे भी वो क्या करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, ठीक है, और साइज़ छोटा है, नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का साइज़ कंपेरेबल है। इन सारे रीजंस की वजह से जो है वो अमोनिया हमारा सबसे ज़्यादा थर्मली स्टेबल है। मतलब अगर टेम्परेचर डिफरेंस पे भी हम चले जाएँ तो जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी की बात आती है अमोनिया की, वो अप्रॉक्सीमेट 1300 डिग्री सेल्सियस है और फॉस्फीन की 440 डिग्री सेल्सियस। तो आप देख सकते हो अप्रॉक्सीमेट 900 डिग्री सेल्सियस का डिफरेंस आ रहा है दोनों में। और बी आई एच थ्री तो बिल्कुल लीस्ट थर्मली स्टेबल है, ठीक है, रूम टेम्परेचर पे ही ये डिसोसिएट हो जाता है, तो लीस्ट ये आएगा और मोस्ट थर्मली स्टेबल अमोनिया आएगी। तो ये प्रॉपर्टीज तो हमने देखा अभी तक डिक्रीज हो रही हैं। रिड्यूसिंग नेचर भी देख लेते हैं। रिड्यूसिंग नेचर का मतलब क्या है? रिड्यूसिंग नेचर का मतलब है कौन कितनी आसानी से हाइड्रोजन डोनेट कर रहा है। और अगेन जो रिड्यूसिंग नेचर है वो किस पे डिपेंड करता है? वो स्टेबिलिटी ऑफ एम एच बॉन्ड, यानी जो मेंबर है और हाइड्रोजन है उसके बीच में जो बॉन्ड बन रही है उसकी स्टेबिलिटी पे डिपेंड करती है। और स्टेबिलिटी क्या होगी बॉन्ड की? डिक्रीज करती चली जाएगी। अब स्टेबिलिटी अगर डिक्रीज कर रही है तो रिड्यूसिंग नेचर क्या होता चला जाएगा, वो इंक्रीज कर जाएगा। यानी अमोनिया से अगर हम बी आई एच थ्री की तरफ मूव कर रहे हैं तो जो रिड्यूसिंग नेचर है वो रिड्यूसिंग नेचर हमारा इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। तो ऊपर हमने जो बात करी थी वो डिक्रीज की है और नीचे जो हमने बात करी थी वो इंक्रीज की है। अब अगर हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, बॉइलिंग पॉइंट, तो अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट जो है वो फॉस्फीन से, बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट देखिए पहले किस पे डिपेंड करते हैं फैक्टर्स जो हम बात करें तो उसमें एक आ जाता है मास। तो एज you can see हम नीचे की तरफ जाएँगे तो मास बढ़ेगा, मास बढ़ेगा तो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा किसका होना चाहिए, बी आई एच थ्री का, और सबसे कम किसका होना चाहिए, एन एच थ्री का। लेकिन अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ये जो एबनॉर्मल हाई बॉइलिंग पॉइंट आ रहा है अमोनिया का, वो किसकी वजह से है? आंसर इज हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। क्यों अमोनिया और, सॉरी नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आएगा वो काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से एक बहुत अच्छा हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है। और हाइड्रोजन बॉन्ड अगर बन रहा है अच्छा तो फिर अमोनिया काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर पे जा, जाके बॉयल होगी। तो बॉइलिंग पॉइंट एबनॉर्मली, वैसे बॉइलिंग पॉइंट जो है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है, राइट। फॉस्फीन से अगर हम बी आई एच थ्री की तरफ चलेंगे यहाँ से यहाँ, तो हमें इंक्रीज ही देखने को मिलेगा। जैसे रिड्यूसिंग नेचर इंक्रीज कर रहा था, बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज करेगा, लेकिन एक्सेप्शन है, exception is NH3। हमारा अमोनिया जो है वो एक्सेप्शन है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से इसका बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होता है, राइट right. और एक प्रॉपर्टी हमारे पास और बची, बॉन्ड एंगल, ठीक है, बॉन्ड एंगल। अब बॉन्ड एंगल अगर हमें निकालने हो, देखने हो, समझने हो कि डिक्रीज करेंगे या इंक्रीज, तो पहले तो एक जनरलाइज्ड रूल ही याद रख लीजिए कि बॉन्ड एंगल भी जो है वो डिक्रीज करते चले जाते हैं। अभी हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में समझ लेंगे, लेकिन बॉन्ड एंगल भी जो है वो डिक्रीज करते चले जाते हैं। यानी अगर हम अमोनिया से बी आई एच थ्री की तरफ मूव करेंगे तो जो बॉन्ड एंगल है वो भी डिक्रीज करेंगे। तो जो डिक्रीज करने की बात हो रही थी वो प्रॉपर्टीज़ हमारी ऊपर लिखी हुई थी, हम इसी में जोड़ लेते हैं यहाँ पे bond angle. And all those properties या all these properties decreases top to down, decrease कर रही हैं, ठीक है, ऊपर से नीचे जाने पे। और ये जितनी प्रॉपर्टीज हैं ये इंक्रीज कर रही हैं। तो कंसेप्ट को अगर आप समझ के याद रखेंगे तो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ग्रुप 15 लास्ट ईयर बोर्ड में नहीं था इसलिए क्वेश्चन नहीं आया, अदरवाइज हर साल बोर्ड में वन मार्क, टू मार्क या फिर कभी-कभी थ्री मार्क्स में भी पूछ लेते हैं। जैसे ईयर बिफोर लास्ट क्वेश्चंस आए थे कि ग्रुप 15 के हाइड्राइड में लोएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा, और मेजॉरिटी बच्चों ने उसको गलत कर दिया था क्योंकि वे मान के चल रहे थे कि बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम अमोनिया का हो गया क्योंकि boiling point down the group increase करते हैं, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम अमोनिया का नहीं होगा। अमोनिया का तो एक्सेप्शनली हाई आ रहा है बॉइलिंग पॉइंट। सारे ग्रुप के मेंबर से कंपेयर करेंगे तो हम अगर बात करें तो एस बी एच थ्री और बी आई एच थ्री, इससे अगर हम बात कर रहे हैं तो, तो अमोनिया का थोड़ा कम है। अदरवाइज अमोनिया का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो फॉस्फीन से और आर्सेनिक के हाइड्राइड से दोनों से ज़्यादा होता है, ठीक है। एस बी और बी आई का तो मास काफ़ी बढ़ जाता है इसलिए डिफरेंस आ जाता है। अदरवाइज बात करें तो इन दोनों मेंबर्स से अमोनिया का एक्सेप्शनली हाई बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है। तो अमोनिया का नहीं होगा, the answer is phosphine. Least boiling point group 15 में जिस मेंबर का होता है वो होता है फॉस्फीन। फॉस्फीन वैसे भी गैसेस स्टेट में रहती है तो सबसे कम बॉइलिंग पॉइंट इसका है। तो आप इस चीज़ को अच्छे से समझ लीजिएगा। अमोनिया आंसर नहीं लिखना है, फॉस्फीन लिखना है, क्योंकि अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट इससे भी ज़्यादा है, आर्सेनिक से भी ज़्यादा है। इन दोनों से ज़रूर कम है, स्टेबीन से और बिस्मथीन से, लेकिन इन दोनों से अमोनिया का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है, ठीक है। यही सारी प्रॉपर्टीज जब हम ग्रुप 16 पे अप्लाई करेंगे, जिसके हाइड्राइड्स बनते हैं, ग्रुप 16 के मेंबर हैं ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम और पोलोनियम। हाइड्रोजन के साथ कंबाइन करेंगे तो ये मेंबर्स बन के आएँगे। यानी अगर जनरल फॉर्मूला की बात करें तो जनरल फॉर्मूला क्या आ रहा है, H two M type hydrides का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है।
आ, क्या प्रॉपर्टीज़ इनकी आएँगी जब हम बात करेंगे तो एक बहुत ही बेसिक प्रॉपर्टी पूछी जाती है वोलेटाइल नेचर, कि वोलेटाइल नेचर क्या होगा। वोलेटाइल नेचर से मतलब है कौन कितनी आसानी से वोलेटाइल फॉर्म में या वेपर फॉर्म में आ जाएगा। तो आपको पता है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में काफ़ी डिफरेंस होने की वजह से हाइड्रोजन बहुत अच्छा हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, ठीक है। तो अगर हाइड्रोजन बॉन्ड बन रहा है तो आपको क्या लगेगा उसकी स्टेट क्या है? वाटर वैसे भी, अ, रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट करता है, तो क्या उसका वोलेटाइल नेचर ज़्यादा होगा? Definitely not. तो अगर पूछा जाए पूरे ग्रुप में लीस्ट वोलेटाइल कौन है, तो सबसे कम वोलेटाइल या लीस्ट वोलेटाइल होता है एच टू ओ या फिर वाटर। और इस चीज़ को अगर हमें मेजर करना हो तो हम बॉइलिंग पॉइंट से मेजर कर सकते हैं। वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट आता है आपको पता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, और यही अगर हम एच टू टी ई के, इसकी तो बात ही नहीं करेंगे क्योंकि रेडियो एक्टिव है पोलोनियम, अगर हम एच टू टी ई के बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो this is two six nine kelvin, two six nine kelvin है। और केल्विन में अगर वाटर का हम लिखें तो थ्री सेवेंटी थ्री केल्विन आ रहा है इसका बॉइलिंग पॉइंट। तो जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा है उसका वोलेटाइल नेचर क्या होगा, सबसे कम होगा, ठीक है। अब यही अगर हम थर्मल स्टेबिलिटी की बात करें तो थर्मल स्टेबिलिटी में भी यहाँ पे भी वही चीज़ है कि थर्मल स्टेबिलिटी जब हम डाउन the group जाएँगे तो वो डिक्रीज करती जाएगी। क्यों? क्योंकि अगेन वही चीज़ कि थर्मल स्टेबिलिटी डिपेंड किस पे करती है, जो बॉन्ड बन के आ रही है उस बॉन्ड की स्टेबिलिटी पे डिपेंड करती है, ठीक है। और बॉन्ड अगर बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं है तो फिर वो जो हमारा कंपाउंड बन के आ रहा है वो भी बहुत ज़्यादा थर्मली स्टेबल नहीं होगा। तो इस ग्रुप में भी down the group thermal stability क्या होगी, डिक्रीज करेगी, जैसे हमारे ऊपर के ग्रुप में हम बात कर रहे थे। तो अगर हमें कहा जाए कि ग्रुप सिक्सटीन के हाइड्राइड को decreasing order of thermal stability में आपको अरेंज करना है तो किस तरह से ऑर्डर आएगा? तो डिक्रीजिंग ऑर्डर है यानी सबसे ज़्यादा जिसकी थर्मल स्टेबिलिटी हो हमें उसे सबसे पहले रखना है, ठीक है। तो एच टू ओ की आएगी, उसके बाद एच टू एस आ जाएगा, उसके बाद एच टू एस ई आ जाएगा और उसके बाद एच टू टी ई आ जाएगा। पोलोनियम को नहीं रखा है, रेडियो एक्टिव है, हम उसकी प्रॉपर्टीज डिस्कस नहीं करते हैं। तो ये थर्मल स्टेबिलिटी का ऑर्डर आ गया और अगेन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछ लिया जाता है। तो thermal stability of hydrides of group sixteen also decreases from H two O to H two T E, right. यहाँ तक आपका ये डिक्रीज हो रहा है। रिड्यूसिंग नेचर, कंसेप्ट वही लगना है कि कौन कितनी आसानी से हाइड्रोजन डोनेट कर रहा है, जिसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी सबसे कम होगी, हमने बात करी थी लास्ट क्लास में भी, वो आसानी से हाइड्रोजन डोनेट करेगा क्योंकि वो थर्मली स्टेबल नहीं है। तो अभी जो हमने ऑर्डर लिखा है थर्मल स्टेबिलिटी का, डिक्रीज कर रही है, डिक्रीज कर रही है तो इसका मतलब रिड्यूसिंग नेचर क्या होगा, इंक्रीज करता जाएगा। तो सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट इसमें क्या होना चाहिए, एच टू टी ई होना चाहिए सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट। अब ग्रुप सिक्सटीन और सेवनटीन में हम एसिडिक कैरेक्टर की बात करते हैं, ठीक है। तो जितने भी इस ग्रुप के हाइड्राइड्स हैं सब वीक एसिड्स कहलाते हैं, ठीक है। एसिड मतलब कौन, कौन कितनी आसानी से एच प्लस को डोनेट कर रहा है, तो ये बहुत आसानी से डिसोसिएट नहीं होते, एच प्लस डोनेट नहीं करते। और जो एसिडिक स्ट्रेंथ है, जब हम बात करते हैं एसिडिक नेचर की, तो एसिडिक नेचर जो है वो डाउन the group हम कहते हैं इंक्रीज कर रहा है।
लॉजिक क्या लगना चाहिए, एसिडिक नेचर क्यों इंक्रीज कर रहा है? क्योंकि बॉन्ड की स्टेबिलिटी डिक्रीज करती जा रही है, बॉन्ड आसानी से टूट रहा है और बॉन्ड अगर आसानी से टूटेगा तो वहाँ से H plus easily release हो जाएगा, और अगर H plus easily release कर रहा है एक कोई भी कंपाउंड तो इसका मतलब वो ज़्यादा एसिडिक इन नेचर है। तो जब बेसिक कैरेक्टर है वो क्या करता है, घटता है, और एसिडिक नेचर क्या होता है, डाउन द ग्रुप बढ़ता चला जाता है। और रीज़न भी बता दिया क्यों। अरेंज करने के लिए आपसे पूछा जा सकता है कि आ, सारे मेंबर्स आपको दे दिए जाएँ और आपसे कहा जाए कि आप इसको डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग कोई भी एक प्रॉपर्टी दे दी, एसिडिक नेचर ही दे दिया, तो आपको उसको अरेंज करना होगा। तो मोस्ट एसिडिक की अगर हम बात करें ग्रुप 16 में तो एच टू टी ई होगा, और लीस्ट एसिडिक की बात करें तो एच टू ओ आ जाएगा। ठीक है, ग्रुप 17 जिसके मेंबर्स होते हैं हेलोजन्स और फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। जब वो हाइड्राइड बनाते हैं तो वो किस तरह के हाइड्राइड बनाएँगे, हमारे पास H होगा और X होगा, इस तरह के हाइड्राइड्स बन के आते हैं। ठीक है, X यहाँ पे क्या है, हेलोजन एटम। अब यही प्रॉपर्टीज हमें इसमें भी समझनी है, पहले ही हमने इसको क्लासिफाई कर रखा है कि डाउन द ग्रुप कौन सी प्रॉपर्टीज इंक्रीज होती हैं और कौन सी प्रॉपर्टीज डिक्रीज होती हैं, अलॉन्ग विद द रीजंस के रीजंस क्या आ रहे हैं। Right, H F, H C L, H B R और एच आई में अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन सा मेंबर होगा तो वो एच एफ नहीं होगा। एच एफ जो है वो मोस्ट एसिडिक नहीं है, वो लीस्ट एसिडिक है, या हम कह सकते हैं कि वीकेस्ट एसिड है। एच एफ जो है वो वीकेस्ट एसिड है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अलग से भी पूछ लिया जाता है। H F is weakest acid, और जब एच आई की बात करते हैं तो वो स्ट्रॉन्गेस्ट, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होता है। Do not get confuse with corrosive nature. Corrosive nature से कम, अ, कंफ्यूज मत होइएगा कि एच एफ ज़्यादा कोरोसिव होता है, उससे कंफ्यूज मत होइएगा। हम यहाँ पे tendency to donate H plus ion या प्रोटॉन की बात कर रहे हैं कि कौन कितनी आसानी से एच प्लस को डोनेट करेगा। तो एच और आई में रीजन पूछ लिया जाए कि why H I is strongest acid, तो एच और आई का जो साइज है उसमें बहुत डिफरेंस होता है। एच बहुत छोटा है, आई बहुत बड़ा है साइज में, और जब साइज मिसमैच करते हैं तो बॉन्ड लेंथ इंक्रीज कर जाती है, और जब बॉन्ड लेंथ इंक्रीज करती है तो बॉन्ड की स्टेबिलिटी डिक्रीज कर जाती है। यानी हम इसको कह सकते हैं कि stability of bond is inversely proportional to bond length, यानी अगर बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो स्टेबिलिटी घट जाएगी और आसानी से ये बॉन्ड टूट जाएगी।
और अगर टूटी H plus donate करेगी और वो हमारे लिए स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड हो जाएगा। तो अगर एसिड के बेसिस पे आपको अरेंज करने को कहा जाए तो ये आएगा। And let me show you also कि इस साल बोर्ड में देखिए क्वेश्चन आया भी है कि arrange the following acids in the increasing order of their acidic character. H F, S C L, H B R और एच I. One mark के लिए क्वेश्चन आया, बिल्कुल सिंपल सा है। स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है एच आई और वीकेस्ट एसिड है एच एफ। आप अरेंज कर दीजिए, इंक्रीजिंग ऑर्डर आपसे पूछा गया है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब क्या, जो सबसे ज़्यादा एसिडिक होगा वो कहाँ आएगा, लास्ट में आएगा। तो ऑर्डर हमारा ये क्या आ जाएगा, H F, then H C L, H B R और एच आई। पूरे फुल मार्क्स मिल जाएंगे हमें इतना लिखते ही कि जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है उसमें एच आई सबसे ज़्यादा है और सबसे कम हमारा एच एफ है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ये भी। फिर बाकी सब चीज़ें वही रहेंगी। थर्मल स्टेबिलिटी, अब बॉन्ड इजीली टूट रही है तो थर्मल स्टेबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज करती जाएगी, तो वो डिक्रीज कर रही है। बॉन्ड एंगल को थोड़ा सा हम डिटेल में समझ लेते हैं, क्योंकि ये रीजनिंग के क्वेश्चन में भी आ जाता है कि इसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा है, इसका बॉन्ड एंगल कम है। तो हम किस बेसिस पे बताएं कि बॉन्ड एंगल क्या है, हमें स्पीशीज़ को देखना है, समझना है। हम तीन तरह से बॉन्ड एंगल बताते हैं। देखिए, पहला क्या, S character. S character hybridisation हमने पढ़ा है, S P, S P two और एस पी थ्री। ठीक है, जब हम एस पी की बात करते हैं, एस पी हाइब्रिडाइजेशन जब होता है तो वहाँ लीनियर शेप होता है, 180 डिग्री बॉन्ड एंगल आता है, लेकिन एस पी टू में 120 डिग्री है, घट गया। अब एस कैरेक्टर किस तरह से निकालते हैं, एस और पी और एस पी टू अगर हमने लिखा तो एक एस है एक पी है, तो 50% एस कैरेक्टर होगा अगर हम एस पी हाइब्रिडाइजेशन की बात कर रहे हैं। एस पी टू में अगर हम बात करेंगे तो हम इसको 100 को 3 से डिवाइड करेंगे तो अप्रॉक्स 33% एस कैरेक्टर आएगा। देखिए एस कैरेक्टर घट रहा है, अब एस कैरेक्टर घटा तो यहाँ बॉन्ड एंगल कितना था एस पी के केस में 180 डिग्री, एस पी टू में कितना था 120 डिग्री, बॉन्ड एंगल घट गया। जैसे जैसे एस कैरेक्टर बढ़ा बॉन्ड एंगल घट गया। एस पी थ्री को भी लिख लेते हैं, एस पी थ्री में एस कैरेक्टर कितना होगा 25%, और 25% एस पी थ्री अगर है, नॉर्मल ज्योमेट्री अगर है, कोई लोन पेयर नहीं आ रहा है, तो बॉन्ड एंगल कितना होता है 109 डिग्री 28 मिनट। बॉन्ड एंगल और हमारा यहाँ पे कम होकर आ गया। तो जैसे जैसे एस कैरेक्टर घटता है बॉन्ड एंगल घटता है। तो कोई भी अगर आपको स्पीशीज दे रखी है उसमें आप देख लीजिए कि हाइब्रिडाइजेशन क्या निकल के आ रहा है, ठीक है, और फिर एस कैरेक्टर के हिसाब से आप बता दीजिए कि बॉन्ड एंगल किसका कम होगा किसका ज़्यादा होगा। दूसरी हम क्या चीज़ देखते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दो कोई भी हमें ऐसी स्पीशीज दे रखी हैं जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आ रहा है, तो अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस डिक्रीज हुआ तो फिर बॉन्ड एंगल भी डिक्रीज होंगे। इसको हम इसी ग्रुप पे ही अप्लाई करके समझ लेते हैं।
ग्रुप 16 पे अप्लाई करते हैं। ग्रुप 16 के ये मेंबर्स लिखे हुए हैं। अब आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा बॉन्ड एंगल किसका होगा, सबसे कम बॉन्ड एंगल किसका होगा, तो एक जनरलाइज रूल हमने समझ लिया कि बॉन्ड एंगल जो है वो डिक्रीज करते चले जाते हैं। ठीक है, अरेंज करने को आएगा तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर हमें क्वेश्चन पूछ लिया गया कि एच टू ओ और एच टू एस है सपोज, ठीक है, कि इसमें से किसका बॉन्ड एंगल ज़्यादा होगा, किसका कम होगा और क्यों होगा, तो ये तो हमें पता ही है कि एच टू एस या सल्फर जो है ऑक्सीजन के नीचे आता है, बॉन्ड एंगल इसका कम होगा, इसका ज़्यादा होगा, तो एच टू एस का तो बॉन्ड एंगल कम होगा। अब रीज़न हम वहाँ पे क्या बताएँगे, क्योंकि अगर हम यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो हमें पता है वाटर सेम ग्रुप के मेंबर्स हैं, तो हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पे सबका क्या निकलेगा, एस पी थ्री आएगा। शेप भले ही अलग हो, एंगुलर शेप आता है, वी शेप आता है यहाँ पे जो हाइड्राइड्स बन के आ रहे हैं, लेकिन हाइब्रिडाइजेशन तो एस पी थ्री इसका भी है, एस पी थ्री इसका भी है, तो हम एस कैरेक्टर के बेसिस पे तो अब बता नहीं पाएँगे, हम किस बेसिस पे फिर इसको एक्सप्लेन करें। तो जब हम कहते हैं कि जो एच टू एस है उसका बॉन्ड एंगल कम होता चला जा रहा है या बाकी सारे मेंबर्स का डिक्रीज करता चला जा रहा है बॉन्ड एंगल, तो बेसिकली जब भी हम ग्रुप में नीचे की तरफ मूव करते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज करती है और साइज़ जो है वो बड़ा होता चला जाता है, साइज़ इंक्रीज करता चला जाता है। तो जब साइज़ इंक्रीज करता जाता है तो जो हाइब्रिडाइजेशन है, जो हम ओवरलैपिंग ऑफ द ऑर्बिटल्स की बात करते हैं, वो बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्ट नहीं रह जाता, और जब बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्ट नहीं रह जाता तो बॉन्ड एंगल्स ऑटोमेटिकली क्या होते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं। तो basically bond angle decreases with increase in size, इसको ये भी साइज के टर्म में भी समझ सकते हैं कि बॉन्ड एंगल जो है वो डिक्रीज करेंगे with the increase in size, जैसे जैसे साइज बढ़ेगा वैसे वैसे बॉन्ड एंगल डिक्रीज करेंगे। तो कोई दो इस तरह की स्पीशीज दे रखी हो जहाँ हाइब्रिडाइजेशन सेम आ रहा हो लेकिन साइज का डिफरेंस हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस हो, तो आप बॉन्ड एंगल बता सकते हैं बिल्कुल कंफर्म तरीके से कि जिसका साइज बड़ा है, एटम का साइज बड़ा है या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, उसका ही बॉन्ड एंगल कम होगा। ठीक है, जो हाइब्रिडाइजेशन का कंसेप्ट है वो बेसिकली अगर देखा जाए ना तो वो, अ, बहुत ग्रुप के नीचे के मेंबर्स में बहुत ज़्यादा रिलेवेंट आता नहीं है। ये एक टॉपिक आपके कोर्स का नहीं है, लेकिन ये कहलाता है ड्रैगोज रूल, जहाँ पे हम ये बताते हैं कि जैसे जैसे मेंबर्स बड़े होते हैं, जैसे फॉस्फीन है, एच टू एस है, तो ये हाइब्रिडेशन का कॉन्सेप्ट इसके साथ बहुत रिलेवेंट नहीं रहेगा, सेकंड मेंबर के साथ ही रिलेवेंट नहीं रहता है, तो नीचे के मेंबर्स के साथ तो बहुत ज़्यादा रिलेवेंट रहता ही नहीं है, और वो चीज़ कहलाती है ड्रैगोज रूल। ड्रैगोज रूल जो सिंपली बस इतना कहता है कि as we move down in the group जो हाइब्रिडाइजेशन का कंसेप्ट है वो बहुत ही इररिलेवेंट हो जाता है, हम नहीं बता सकते बहुत अच्छे से हाइब्रिडाइजेशन, राइट। तो बॉन्ड एंगल की हम बात कर रहे थे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और साइज की भी बात आ गई। अब सपोज अगर एक ऐसा क्वेश्चन हो जो लास्ट क्लास में आपको दे रखा था कि, अ, हमारे पास दो स्पीशीज हैं, यहाँ फॉस्फीन ही हम ले लेते हैं, पी एच थ्री और पी एच फोर।
बॉन्ड एंगल किसका ज़्यादा होगा और किसका कम होगा वाली बात है, और क्यों होगा, साथ में जोड़ दिया अगर उन्होंने, कैसे आप एक्सप्लेन करेंगे। एस कैरेक्टर की हम बात कर रहे थे तो पी एच थ्री और पी एच फोर में अगर हम निकालें तो यहाँ पे एक लोन पेयर आ रहा है और तीन हमारे बॉन्ड बन रहे हैं। हाइब्रिडाइजेशन की हम बात करें तो तीन sigma bond plus one lone pair, V S E P R theory को हम फॉलो करेंगे। तो आ, हमारे पास स्टेरिक नंबर क्या आएगा, फोर, और फोर के केस में हाइब्रिडाइजेशन क्या निकलता है, वन एस हो जाएँगी और थ्री पी हो जाएँगी, यानी एस पी थ्री आएगा। पी एच फोर में आप जब निकालेंगे तो यहाँ फॉस्फोरस पे भले ही कोई लोन पेयर नहीं है, लेकिन वो चार सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, तो यहाँ भी जो स्टेरिक नंबर आ रहा है फोर, यानी इन दोनों में जो हाइब्रिडाइजेशन आएगा वो होगा एस पी थ्री। तो अब एस कैरेक्टर का तो हम कुछ बता ही नहीं सकते इसमें कि किसमें इंक्रीज कर रहा है, क्योंकि दोनों में सेम है, twenty five percent S character है। इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला देखते हैं हम दूसरा, वो भी नहीं अप्लाई कर पाएँगे, साइज भी नहीं अप्लाई कर पाएँगे क्योंकि दोनों फॉस्फोरस हैं। अब हम किस बेसिस पे बॉन्ड एंगल बताएँ, तो एक जो लास्ट पैरामीटर हमारे पास बचता है जिससे हम बॉन्ड एंगल बता सकते हैं, जब हाइब्रिडाइजेशन भी सेम हो, साइज भी सेम हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी सेम हो, तो आप प्रेजेंस ऑफ लोन पेयर से बताएँगे कि क्या बॉन्ड एंगल्स आएँगे। आपको पता है जब सेंट्रल एटम पे लोन पेयर आ जाता है या फिर इंक्रीज करता जाता है, एक लोन पेयर, दो लोन पेयर, तीन लोन पेयर्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, तो हम valence shell electron pair repulsion theory, जिसको हम V S E P R बोलते हैं, हम वो फॉलो करते हैं। अब यहाँ दोनों में डिफरेंस यही था कि यहाँ लोन पेयर प्रेजेंट है पी एच फोर, ठीक है, फॉस्फोनियम आयन कहलाता है, फॉस्फोनियम आयन, इसमें कोई लोन पेयर नहीं आ रहा है। जब लोन पेयर नहीं होता है तो हम रेगुलर ज्योमेट्री की बात करते हैं, और जब लोन पेयर आ जाता है तो फिर वो ज्योमेट्री डिस्टॉर्टेड हो जाती है, और लोन पेयर जैसे ही आता है रिपल्शंस की वजह से बॉन्ड एंगल डिक्रीज करते जाते हैं, और जितने लोन पेयर बढ़ते जाएँगे उतना बॉन्ड एंगल डिक्रीज करता चला जाएगा। एक लोन पेयर है तो अप्रोक्सीमेट ढाई डिग्री बॉन्ड एंगल कम हो जाता है नॉर्मल ज्योमेट्री से। बस सिंपल आपको इतना याद रखना है। तो पी एच थ्री और पी एच फोर में अगर पूछा जाए, अगर आपको नहीं बताया गया, जैसे सपोज ये भी बताया जा सकता है कि बॉन्ड एंगल जो है वो इसका ज़्यादा होगा इससे, फॉस्फोनियम आयन का ज़्यादा होगा इससे, तो क्यों ज़्यादा होगा, ठीक है, या दोनों में से किसका ज़्यादा होगा और क्यों ज़्यादा होगा, इस तरीके का कोई क्वेश्चन, या एक्स वाई जेड कोई भी स्पीशीज़ दे रखी है और बॉन्ड एंगल की जब बात हो रही है तो बस आप ये तीन पैरामीटर याद रखिएगा। यहाँ पे हम लोन पेयर लेके चल रहे हैं तो यहाँ रेगुलर ज्योमेट्री है, रेगुलर वाली ज्योमेट्री यानी एस पी थ्री हाइब्रिडेशन आएगा, उसके साथ रेगुलर ज्योमेट्री होगी, तो नॉर्मल बॉन्ड एंगल भी होगा जो कितना होता है एस पी थ्री केस में वन जीरो नाइन डिग्री और ट्वेंटी एट मिनट्स, ठीक है। और जब एक लोन पेयर आ जाता है तो बॉन्ड एंगल जो है वो अप्रॉक्सीमेट ढाई डिग्री डिक्रीज हो जाता है, और अप्रॉक्स अगर कहें तो 160 डिग्री या 107 डिग्री होता है, जैसे अमोनिया का केस है 107 डिग्री, ठीक है।
तो बॉन्ड एंगल देखिए डिक्रीज कर गया। अब बॉन्ड एंगल डिक्रीज क्यों हुआ? Due to the presence of lone pair. यही वाटर मॉलिक्यूल होता तो लोन पेयर दो हो जाते और बढ़ जाता, तो और बढ़ जाता तो जो, अ, बॉन्ड एंगल है वो और रिड्यूस होके आ जाता। जब हम बॉन्ड एंगल, वाटर के बॉन्ड एंगल की बात करते हैं तो इट्स अप्रॉक्सीमेट 104 डिग्री, अ, 5 मिनट्स की बात आती है कि वाटर का बॉन्ड एंगल इतना होता है, जो फॉस्फीन से भी कम हो गया, एक लोन पेयर बढ़ा, बॉन्ड एंगल और रिड्यूस हो गया। तो आई होप कंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा कि बॉन्ड एंगल अगर कभी हमसे पूछे जाएँ अरेंज करने को, या इसका ज़्यादा है इसका कम है, तो आप किन किन फैक्टर से बॉन्ड एंगल्स को बता सकते हैं। ठीक है, आइदर एस कैरेक्टर देख लीजिए, या फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, या फिर साइज ऑफ द एटम, या फिर प्रेजेंस ऑफ लोन पेयर। तो as the number of lone pair increases, bond angle decreases. एक क्वेश्चन और बोर्ड का जो हम लास्ट क्लास में भी कर चुके हैं, आज भी हमने वही बात करी है। अब ये वाई इसके साथ आ गया कि why is H two S a better reducing agent than H two O, तो आप इसका क्या आंसर लिखेंगे? बेटर तो होता ही है। बेटर इसीलिए होता है कि जो मेंबर और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बन रही है वो मेंबर का साइज इंक्रीज करने की वजह से बॉन्ड जो है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं होती, और जब बॉन्ड की स्टेबिलिटी घटती चली जाएगी तो बॉन्ड की डिसोसिएशन इंथैल्पी भी घटेगी और बॉन्ड आसानी से ब्रेक हो जाएगी और वो H रिलीज करेगी, हाइड्रोजन रिलीज करेगी, और अगर हाइड्रोजन रिलीज हो रहा है तो इसका मतलब वो ज़्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो ये भी क्वेश्चन का आंसर हो गया। और हर साल इस तरीके का एक ना एक क्वेश्चन रहता ही है। जैसे यहाँ पे दूसरा सेट है ये लास्ट ईयर का ही, आई मीन इसी साल का ही, और क्या क्वेश्चन है? SO2 is a reducing agent while TeO2 is an oxidizing agent in group 16 oxide। ठीक है, अभी तो हम यहाँ पे सिर्फ यही बात कर रहे थे कि ये जो रिड्यूसिंग वाली टेंडेंसी है, यानी एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता चला जाता है जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे की तरफ मूव करते हैं। लेकिन अब अगर इस तरीके का क्वेश्चन मिल जाए जहाँ उन्होंने बता दिया पहला मेंबर तो स्टार्टिंग में तो रिड्यूसिंग है, उसके बाद हमारा जो टेलरियम का ऑक्साइड बन के आ रहा है वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, अब इसका रीज़न क्या होगा? अब इसके रीज़न को फिर आप बताएँगे कि ऑक्टेट किस तरह से एक्सपैंड हो रही है। SO2 अपनी ऑक्टेट एक्सपैंड करता है, लेकिन टेलुरियम को बहुत अच्छे से आपको ला-, इलेवेंथ क्लास में भी ये बात समझाई गई थी कि जो लास्ट ग्रुप के मेंबर्स होते हैं वो इनर्ट पेयर इफेक्ट शो करते हैं, यानी उनकी जो हायर स्टेप, जो उनकी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट होती है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं होती, वो अपनी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाते हैं। तो सल्फर डाइऑक्साइड तो अपनी ऑक्टेट एक्सपैंड कर लेगा, ऑक्सीडेशन स्टेट सल्फर किसमें आएगी, प्लस फोर, ये प्लस फोर से प्लस सिक्स तक ले जाएगा। लेकिन जो टेलुरियम का ऑक्साइड बन के आ रहा है वो एक टेलुरियम एक हेवियर एलिमेंट है और इनर्ट पेयर इफेक्ट की वजह से ये अपनी ऑक्टेट को एक्सपैंड नहीं करेगा from plus four to plus six. ठीक है, तो रिड्यूसिंग एजेंट्स क्या होते हैं, जिनका ऑक्सीडेशन हो यानी इलेक्ट्रॉन का लॉस हो, लेकिन टेलुरियम क्या करेगा, वो इलेक्ट्रॉन को गेन करना प्रेफर करेगा, यानी अगर ये प्लस सिक्स में पहुँच भी जाता है तो ये प्लस फोर में आने की कोशिश करता है due to inert pair effect, इसलिए वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इनका रिडक्शन होता है यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह बिहेव करेगा।
तो रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको सिर्फ कंसेप्ट को ही समझना है, और अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ जाता है तो एक्स वाई जेड कुछ भी दे रखा हो कि why this is a better reducing agent than this, या इसका वोलेटाइल नेचर ज़्यादा है इसका कम, कुछ भी रीजनिंग का क्वेश्चन दे रखा हो किसी भी स्पीशीज़ के साथ, आप बहुत आराम से उसको सॉल्व कर लेंगे। तो I hope आपको थोड़े पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। आज की क्लास में भी जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो आपको कॉपी डाउन करने हैं अपनी नोट्स कॉपी में। Thank you so much students.